सरकार चाती है कि युवा भटक जाये ताकि आराम से माल मसाले लूटते हैं पांच साल का पूरा समय मिल गया आप नेभीस के अंदर आरलपी हो चाहिए मैं के रहा हूँ कि वसुंद्रा जी को जित छोड़ देनी चाहिए जब प्रदान मंतरी जी ने का देश में मैं बीजेपी में पैसे इसको ब्यूटी पालन जैसे मना रखा मंग लेगो आर्थिक आधार पे जो आरक्षन की बात के थी सोन जाए जो इनको भी मेरे एजन्डे के अंदर रहा हूँ मैरा फाशन स्वामी कॉंप्लेक्स अन्वेगा मौल अजमीर नमस्कार MTTV में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज इस्पेशल बातचीत के लिए जो हमारे साथ हैं उन्हें किसी पहचान की वैसे आवशक्ता तो नहीं है पर करवाना मेरी जिम्मेदारी है तो उन्हें किसान नेता कहलवाना पसंद है है वो नागोर के सांसद तो आईए बातचीत करते हैं हनुमान बेनिवाल जी से सर मेरा पहला सवाल जो आपसे है कि आजकल यूनिवर्स्टीज में जो उत्पात मचा हुआ है सरकार यूवाओं की नवज नहीं पकड़ पा रही है या यूवा बटक रहे है क्योंकि आप खुछ राजनीती से आते हैं इसलिए यह सवाल महत्पूर्ण है आपसे बोचे सरकार चाती है कि यूवा बटक जाए ताकि आराम से माल मसाले लूटते रहे हो देश के अंदर जहां भी सरकारे रही है यूवाओं को कोई रोजगार का साधन नहीं कोई नीती निर्देश दिसा दसा इसके बारे में सरकारों ने विचार किया ही नहीं तबी तो बेरोजग सरकारे यूवाओं को जासा जरूर देती है इसी पर मेरा दूसरा सवाल है आप से कि आप किसान की बात तो बहुत जोरो शोरो से उठाते हैं और अच्छा भी होना भी चाहिए पर मैं कह रहा हूं कि मिडल क्लास भी परेशान है यूवा भी परेशान है पैंतालिस साल के चर सबसे पहला यूवा और किसान यह दो और मिडल क्लास के लिए भी आमने बात करी कि फ्री बिजली किसानों को मिलनी चीए आदी रेट पर गरलोब बोक्ता उसको आदी दर पर बिजली मिलनी यह मैं सम्मेरे प्रमुक्ता से रहें और मैं तो तमाम जो स्टेट के मुद्दे से यह आर्थिक आधार पर जो आरक्षन की बात कि इनको भी मैंने मेरे एजंडे के अंदर रखा था इससरी बात है कि जैसे कि अप बहुत बाट llegar यहां पे देखी ती अपने अब चातर संकार लेकर उदकतन में का। सर बंगला आप खाली करवा लेंगे साथ में यहां बंगला खाली करवाने के बैलनस किसे बैट रहाना मेरा उडंक है aerial पर गवांगा है पूरे परतिवाद दें बंगला तो खाली इसलिए होना चाहिए एक तरफ तो आप कह रहे हो अच्छा मैं कि रहा हूं कि वसंद्राजी को जित छोड़ देनी चाहिए जब प्रदान मंत्री जी ने का देश में तो मोदी जी का जो अनुषर ने वसंद्राजी को करना ची बंग प्रदाजी को अनुषर ने कि अगले चुनाओं में तीसरा विकल्प जनता के सामने वोट देने के लिए मौजूद होगा इस इस तर की तयारी है क्या हमारी पूरी तयारी है हमारे पिछले अठरा के अंदर भी जब हम आये थे तो अठरा में जब हम लोगों ने शुरुआ अठरा के अंदर पार्टी बनाई पहले हमने जन अंदुल खड़ा के राजस्तान के अंदर सत्ता के लिए हम नहीं गुम रहे था हम चाहते थे रोजगार मिले किसानों को करजा माप मुद्ध विजी टोल मुद्ध आम आदमी के मुद्धों क किसके साथ जाएं विल्ली कंदर हमारा कौई हमने स्टेट के लिए थर्ड़फ़ंट की बात करें तब हमने जो बच्चों से फिट्वेक लिया सबकी इच्छा ते कि मोदी जी का मैं साथ दिना है देश के अंदर वाईराश्ट्यता की बावना हर बच्चे कंदर है तो मनें दलों से भी घट बंदन हो जाए वैसे आप यह बता हो कि जो कॉंग्रेस की आंधी थी बीजेपी का विरोध था आंधी को हमने रोका नन्यान में कॉंग्रेस आई और बीजेपी बड़ी यह हमारे संगत्स का प्रणाम था कि 28-29 एमेले पहली बार 30 साल बार अलग-अलग दलो तक आप इसको संगठात संगठन को किस तरह बढ़ा रहे हैं संगठन के हमने भी टीम गोचित कर दी आपके यह मरूप जिख़ए यह संजय जी को महुत प्रदेश मंत्री है यह हमारे जिलाज जिक्स होंगे तो प्रतिये के संगठन हम पूरे तरीके से हमने पहली बार एसी कि अधिक्स होती है कि कुछ पद मिले ताकि कारे किया जा सके तो क्या मैं मानूं कि अगली मेहतुकांशा अनुवान बेनिवाल जी की राइस्थान मुख्यमंत्री के रूप में ऐसे देखें मेने ऐसा कभी भी नहीं का मैंने यह भी का था कि कोई किसान बेटा अगर दुलाबने गर मैं तो बहराती बहारती बहुते हैं यह जरूर होती है नहीं अभी का दो चुनाव कहा है मुखे में इच्छा है जो होती है राजनी ती उसके सवाल है अभी मेरी इच्छा है नहीं फिलाल इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद कि अ कि अ कि अ कि अ